सर, लव मैरिज करने पर सरकार की तरफ से या कोर्ट की तरफ से क्या आर्थिक सहयोग मिलता है, वह बताएं।
देखिए, जब भी कोई भी कपल जो शादी करते हैं वो आ, और जिसे हम कोर्ट मैरिज बोलते हैं, आवेदन करके शादी करते हैं, तो उस पर कई सरकारों की पॉलिसीज़ है कि इंटरकास्ट मैरिज को प्रमोशन देने के लिए वो कुछ अमाउंट देते हैं। जैसे वो अमाउंट इक्यावन हज़ार भी हो सकता है, किसी स्टेट में ढाई लाख भी है। इसके लिए ज़रूरी है कि जो दोनों जो पार्टीज़ हैं उनका जो इंटरकास्ट मैरिज होना ज़रूरी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब शादी हो जाए तो उन्हें जो मैरिज रजिस्ट्रार है या कंसर्न जो डिपार्टमेंट है उसको अपना आपको आवेदन देना होगा। आवेदन के समय जो है एक जॉइंट अकाउंट आप दोनों का खुला होना चाहिए, यानी हस्बैंड और वाइफ का जॉइंट का अकाउंट खुला होना चाहिए। और उस जॉइंट अकाउंट को आवेदन करने के बाद में, और स्टेट की पॉलिसीज़ है कि वो महीने के अंदर भी, पंद्रह दिन के अंदर भी क्लेम्ड अमाउंट दे देती है। और वो कभी कभार ऐसा भी होता है कि इक्यावन हज़ार रुपये शुरू में दिए, एक लाख रुपए बाद में दिए, और फिर एक लाख रुपए उसके एक या डेढ़ साल बाद दिए, ताकि वो शादी बनी रहे और शादी सिर्फ और सिर्फ रिलीफ अमाउंट के लिए ना हो। और जैसे कि बहुत सारी जो सोसाइटीज़ है वो भी चैरिटेबल सोसाइटीज़ है, वो भी आपको डोनेट करती है। अंबेडकर फाउंडेशन टाइप पे भी बहुत सारी जो संस्थाएं हैं वो इंटरकास्ट मैरिज को प्रमोट करने के लिए ये आपको रिलीफ अमाउंट क्लेम करती है। परंतु उसके लिए ज़रूरी है कि जब भी कोई कपल शादी करे उसके बारे में जो कंसर्न जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर उनकी मैरिज रजिस्ट्रार के सामने हुई है, उस डिस्ट्रिक्ट में जाए, उस डिस्ट्रिक्ट में बात करे और अपना आवेदन करे, जॉइंट अकाउंट खुलवाए। और वो पर और सामान्यतः यह है कि वो राशि आपको एक मुश्त नहीं मिलेगी, वो किस्तों में मिलेगी, ताकि कुछ लोग जो है वो सिर्फ अमाउंट के लिए शादी ना करें।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।